दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए JMD news चैनल को और दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि आप देख पाए लेटेस्ट न्यूज वीडियोस सबसे पहले।
होली आने में भले अभी एक सप्ताह का समय हो, लेकिन लोग अभी से इसकी तैयारी में जुट गए हैं। इस पर्व की खासियत रंगों के साथ साथ होलिका दहन भी है। आज हम आपको होलिका दहन और इस दौरान की जाने वाली पूजा की विधि के बारे में आपको बताने जा रहे हैं। मान्यताओं के अनुसार होलिका में आग लगाने से पूर्व होलिका की विधिवत पूजा करने की परंपरा है। इसके लिए बाकायदा एक पुरोहित मंत्रोच्चार कर इस विधि को संपन्न करवाते हैं। मान्यताओं के अनुसार जातक को पूजा करते वक्त पूर्व या उत्तर की ओर मुख करके बैठने की सलाह दी जाती है। होलिका पूजन करने के लिए गोबर से बनी होलिका और प्रहलाद की प्रतीकात्मक प्रतिमाएं, माला, रोली, गंध, पुष्प, कच्चा सूत, गुड़, साबुत हल्दी, मूंग, बताशे, गुलाल, नारियल, पांच या सात प्रकार के अनाज, नई गेहूं और अन्य फसलों की बालियां और साथ में एक लोटा जल रखना अनिवार्य माना जाता है। इसके साथ ही बड़ी फुलोरी, मीठे पकवान, मिठाइयाँ, फल आदि भी पूजा के दौरान चढ़ाए जाते हैं। इस विधि को करने के बाद होलिका के चारों ओर सात परिक्रमा करते हुए सूत को लपेटा जाता है। इसके बाद अग्नि प्रज्वलित करते समय हम जल से अर्घ देते हैं। गौरतलब है कि सूर्यास्त के बाद प्रदोष काल में होलिका में अग्नि प्रज्वलित की जाती है। इसके बाद डंडे को बाहर निकाल दिया जाता है। होलिका दहन के समय मौजूद सभी पुरुषों को रोली का तिलक लगाया जाता है। दोस्तों, आपको मेरे द्वारा बताई गई जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नई वीडियो में।